समय हो गया है है हैधराबास से जुड़ी हुई बड़ी ख़वर का तो देख लेते हैं कि अगली ख़वर क्या है जो कि है हैधराबास से जुड़ी हुई है अभी फिलाल 14 दिन की रिमांट पर भेज दिये गए हैं ये 4 आरोपी अपरादी चाहे कितने भी शातिर क्यों ना हो उन्हें जब कानून के शिकंजे में आ जाते हैं तो लोगों के होसले पस्त होते हैं और अपरादीयों के विशेश तोर से अब जब इन्हें कड़ी सजा मिल तब ही हम लगाम लगा पाएंगा पराद पर और ऐसे घिनोने सोच वालों पर भी क्योंकि कड़ी सजा ही इस समाज को सही दिशामे ले जा सकती है